भारत माता की, भारत माता की, आज की विजय अहितिहासिक है, अभुद्पुर्व है, आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है, आज विक्सिद भारत के आहवान की जीत हुई है, आज आत्म निर्भर भारत के संगल्प की जीत हुई है, आज वंचितों को वरियता के विचार की जीत हुई है, आज भारत के विकास के लिए, रज्जों का विकास इस सोच की जीत हुई है, आज इमांदरी, पारदर्शिता और सुशाथन की जीत हुई है, महित बंच से सभी मतजाताओं को आजर पुर्वक्त नमन करता हुई, मद्धपदेश, राजस्थान और 36 गड़ के लोगों ने भाजपा पर फरपूर्श ने दिखाया है, तेलंगना में भी, बीजेपी के प्रती समर्थन लगातार बढ़ रहा है, यह हम सभी का सवभाग्य है, जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है, विश्वास मिलता है, तो मैं व्यक्तिगत रुप से रनुभाव करता हूँ, कि मेरी जिम्मेदारी और अधीक बढ़ जाती है, आज भी मेरे मन में यही भाव है, मैं अपनी माताओं, बेनों, बेटियों के सामने, मैं अपनी युवास, साथियों के सामने, मैं अपने किसान, भाई, बेनों के सामने, आपने गरीब परिवारों के सामने उन्होंने जो मिलने जो बड़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नतमस्तक हूँ इस चुनाओं में देश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिशे हुई लेकिन मैं लगातार कह रहा था कि मेरे लिए देश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ती हमारी युवा शक्ती हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही देश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबीसी साथी इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साथी इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनाओं में इन चारों जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड मैप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वन्तित के मन में भावना है कि चुनाओं वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है यह चुनाओं हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बैन यह सोच कर खुछ है कि उसने जीसे वोट दिया वो विजय उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोट मेरे विजय का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युगा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विख्सित राष्ट देखना चाहता है साथियों मैं आज विशेश रुप से देश की नारी शक्ति का अभिनंदन करूँगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुनावों में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का पर्चम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति कि किसी का सुरक्षा कबच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुक्सान नहीं पहुचा सकते आज नारी शक्ति बंदन अधिनियम ने देश की माताओ बेहनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नहीं बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा नारी सम्मान नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्षों में भाजपाने, उन्तक, टॉयलेट, बिजली, गैस, नल से जल, बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुंचाने के लिए कितनी इमान दारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजेपी घर परिवार में, समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढ़ाने के लिए, उन्हें रोजगार, स्वरोजगार के नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारीश शक्ति का विकास, बीजेपी के विकास मॉडल का एक महत्वपून स्तंब भी है और इसलिए, इन चुनावों में, महलाओं ने, बहनों बेटियों ने एक प्रकार से भाजप का के विजय की, पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपूर आशिरवाद दिया है, मैं आज पूरी बिनम्नता से देश की हर बहन, बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजय पी ने किये हैं, वो शर्ब